चीज़ करावड़ें, चलिए कि KCR, TRS पार्टी विदान सवा को भंग करके एलेक्शन को जाने के लिए तयारी कर रहा है कोई बड़ा मीटिंग रखा है एलान करने के लिए और केंद्र सरकार का साथ बाचित कर रहे हैं विदान सवा भंग करके एलेक्शन करने के लिए कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से अखिल वारत कॉंग्रेस कमीटी की तरफ से हम लोग भी इलेक्षन के लिए त्यार हैं क्या इलेक्शन लवेंबर में हो डिसेंबर में हो अप्रेल में हो कभी भी इलेक्शन करने से इलेक्शन लणने के लिए हम लोग तयार है और इलेक्शन गितने के लिए भी हम लोग तयार है और इक कॉंग्रेस पार्टी इलेक्शन में जरूर जीतेगा मगर सवाल यह है कि के केसी आर को त्यलंगना राष्ट्र निर्मान होने का बाद हलाकि कॉंग्रेस की फैसला सुनियां गांदी की फैसला पर त्यलंगना राष्ट्र निर्मान हुआ था और केसी आर को जो मैंडेट दिये है यह मैंडेट 2019 अठरा एप्रिल तक है यानि कि इतना समय पहले जहां तक उनको मैंडेट है सरकार चलाने का वो विदान सबात तोरने के लिए क्यों चाते है हाय वाटीज्ट इसडिकर के तो दिजाव दी पार्लेंट क्या केसियाख का खिलाब में असेम्बिषा करने को क्यूं चाता है क्या केसियार का खिलाब में कोई स्काम है अभी जोग आइस मिए वो आसेमब्ली को Gibson करके फिर जनमत मको पाने के लिए कि एलेक्शन को जा रहा है कि क्या के सियार जन समर्थन को डर रहा है और जे छे बार सर्वे करने का बात जोर से बोल रहे हैं कि हम एक सो से ज्यादा सीट मिलने का उमीद है अगर यह बात सही है कि तो यह आठ मास मईना पहले जल्दि बाजी में इलेक्शन को तैरी करने का क्या जरूरत है यह जरूरत तब होता है जब समय अतिक्रम करने का बाद किसी का सपर्ट बेस लूज हो रहा है और इसलिए इलेक्शन करके जल्दी जल्दी इलेक्षन में जीतने के लिए कुछ नेता जो कोशिस कर रहा है क्या ये तो सच नहीं कि KCR का सपोर्ट बेस कम हो रहा है इसलिए जल्दी जल्दी इलेक्षन करना चाहते हैं दूसरा बात यह है इलेक्षन करने के लिए पैसा खर्च होता है अगर कल लोग्षवा बिदान सबा इलेक्षन एक साथ में होगा तो केंद्रे सरकार का राज्य सरकार का 50% पैसा खर्च होगा 50% 50% अगर राज्य सरकार बिदान सबा को तोड़के अभी इलेक्षन कराएंगे तो टोटल एक्स्पेंडिचर को राज्य सरकार को देना पड़े राज्य सरकार को जो ज़्यादा खर्च होगा यह भी पॉब्लिक एक्स्चेकर में जाएगा दुसरा है अगर नवेंबर में इलेक्षन होता है तो समझ लीजिए सेप्टेंबर से सभी डेवलम्मेंट वार्क बंद हो जाएगा क्यूंकि इलेक्षन का रूल लागू हो जाएगा